अस्सलाम वालेकुम all viewers, welcome back to my channel Rabiya Kitchen. मैं हूँ राबिया और आज मैं आपके लिए एक शानदार और एक लजीज रेसिपी लेकर आई हूँ। आज मैं अपने स्टाइल में आपके साथ शेयर करूँगी mughlai chicken lababdar की रेसिपी, जो एक बहुत ही अमेजिंग, यूनिक और एक डिलीशियस रेसिपी है। इसके अंदर मैं आपको परफेक्ट और इजी तरीका बताऊंगी और बहुत ही जल्दी आप इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप इसको दावत में ट्राई करते हैं तो माशाल्लाह जो आपकी दावत है उसमें तो चार चांद लग जाएंगे। ये जो रेसिपी है आपकी दावत में एकदम शान बढ़ाएगी। तो अगर आप मेहमानों को खुश करना चाहते हैं, अपनी फैमिली को खुश करना चाहते हैं तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक किलो चिकन लिया है। इसके अंदर हम डालेंगे वन टीस्पून नमक। नमक हम बाद में भी ऐड करेंगे तो ध्यान रखें। वन फोर टी स्पून डालेंगे हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून डालेंगे नींबू का रस और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स आप ऐसे करें, हल्दी, नमक और नींबू का जो रस है वो चिकन में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब बाउल को हम कपड़े से कवर कर देंगे और इसको 30 से 35 मिनट के लिए एक साइड रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो अब आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे। तो एक पैन ले लेंगे और गैस की फ्लेम का मीडियम रखें और डाल दें टू से थ्री टेबल स्पून तेल। तेल जैसे हमारा गर्म हो जाएगा, एक डाल देंगे दालचीनी का टुकड़ा, एक डाल देंगे जावित्री का टुकड़ा, तीन डाल देंगे हरी इलायची, चार डाल देंगे लौंग और चार डाल देंगे काली मिर्च और इन सबको हम अच्छे से थोड़ी सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। जैसे हल्के से फ्राई हो जाए इसके अंदर हम डालेंगे टू टेबल स्पून अदरक, टू टेबल स्पून लहसुन जिसको मैंने चॉप्ड कर लिया है। इनको भी हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। जैसे ये भी फ्राई हो जाएंगे हम इसके अंदर डालेंगे तीन बड़े साइज़ की प्याज जिसको मैंने रफली चॉप्ड कर लिया है। और अब प्याज को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। तो आप इसको लगातार चलाते रहें और इनको अच्छे से फ्राई कर लें। जैसे प्याज हमारे अच्छे से फ्राई हो जाएगी हम इसके अंदर डाल देंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। इनको भी मैंने रफली चॉप किया है और टमाटर को, प्याज को, इन सबको हम एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। तो लगातार चलाते रहें और अच्छे से इनको फ्राई कर लें। तो तकरीबन दो मिनट के बाद हमें गैस को बंद कर देना है और जो हमारे टमाटर, प्याज, गरम मसाले हैं हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सिंग बाउल में। तो आप धीरे धीरे करके इन सबको निकाल लें। तो मैंने इन सबको बाउल में निकाल लिया है और अब इसको हमें अच्छे से ठंडा करना है क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है। तो हम गर्म इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसको बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने दें। और जैसे ये ठंडा हो जाएगा हम इसको मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो आप जो ये टमाटर प्याज है इसको मिक्सी जार में डाल दें।
मिक्सी जार में डालने के बाद हम मिक्सी जार को कवर कर देंगे और इसका अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे अपनी ग्रेवी के लिए। तो मैंने इन सबको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और जो हमारा स्मूथ सा पेस्ट है वो तैयार हो गया है। फिर से आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे तो सेम पैन ले लेंगे और इसके अंदर डालेंगे फोर टू फाइव टेबल स्पून तेल। तेल को गर्म होने देंगे हाई फ्लेम पर और जैसे हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसके अंदर मैरिनेटेड चिकन डाल देंगे जिसको हमने मैरिनेट किया था। सारा अच्छा सा क्लीन करके डाल दें और बस चिकन को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल के साथ। और ये जो चिकन है हमें इसको अच्छे से फ्राई करना है सात से आठ मिनट तक हाई फ्लेम पर, या फिर आप इसको तब तक फ्राई करते रहें जब तक ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता, इस पर मार्क्स नहीं आ जाते, तो उसको लगातार चलाते रहें और अच्छे से फ्राई कर लें। तो तकरीबन सात से आठ मिनट तक मैंने इसको फ्राई कर लिया है और अब चिकन को हमें वापस बाउल में डाल देना है। तो आप जितना भी सारा चिकन है इसको ट्रांसफ़र कर दें मिक्सिंग बाउल में। ट्रांसफ़र करने के बाद सेम पैन के अंदर हम डालेंगे वन टीस्पून ज़ीरा। गैस की फ्लेम को आप मीडियम पर रखें और इसको हल्का सा फ्राई कर लें कुछ सेकंड्स तक। और फिर इसके अंदर डाल दें दो तेज पत्ते, इनको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फाइनली जो हमारा स्मूथ सा पेस्ट है ग्रेवी के लिए उसको हम पैन के अंदर डाल देंगे। तो सारा अच्छे से क्लीन करके इस पेस्ट को डाल दें। तो पेस्ट डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब इसके अंदर डालेंगे वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं ग्रेवी के अंदर। वन एंड हाफ टी स्पून डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, कलर बहुत अच्छा आएगा। वन टीस्पून डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, जो तेज़ होती है वही है। और टू टेबल स्पून डालेंगे धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून डालेंगे हल्दी पाउडर, वन फोर टी स्पून डालेंगे गरम मसाला पाउडर, वन टेबल स्पून डालेंगे सूखी हुई मेथी और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सॉरी, जो मेरा कैमरा है वो ऑफ हो गया था, तो आप इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे फोर टू फाइव टेबल स्पून पानी। पानी वही है जो आ, मिक्सी में जो पेस्ट लगा हुआ था, और इन सबको हम फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमें पैन को फिर से कवर कर देना है। उसको पकाएंगे आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर। तो आप इस मसाले को लो फ्लेम पर अच्छे से पकने दें। तो तकरीबन दस मिनट हो गई हैं, हम कवर हटाएंगे और ये जो हमारा मसाला है ये अच्छे से भुन गया, आप देख सकते हैं ये खुश्क हो गया है। तो बस अब फाइनली इसके अंदर हम डालेंगे अपना फ्राइड हुआ चिकन जिसको हमने फ्राइड किया था। तो सारे चिकन को आप पैन के अंदर डाल दें। अब चिकन को और मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मसाले को और चिकन को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसके अंदर डालूंगी फोर टू फाइव टेबल स्पून बादाम, काजू और जो खरबूजे के बीज होते हैं मैंने उनका पेस्ट बनाया है। सात से आठ मैंने बादाम लिए थे, सात से आठ काजू और टू टेबल स्पून मैंने खरबूजे के बीज लिए थे, जिनको मैंने एक घंटा भिगोकर उनका अच्छे से पेस्ट बना लिया था। तो आप भी ऐसे ही करें। और अब इसके अंदर डालेंगे टू टेबल स्पून मक्खन, इससे टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आएगा, बहुत ही अच्छा आएगा। इस चीज़ को बिल्कुल भी आप स्किप ना करें। और थ्री टू फोर टेबल स्पून डालेंगे क्रीम, जो कि मैं रेडीमेड डाल रही हूँ, आप ही रेडीमेड ही डालें। इससे टेस्ट और जो ग्रेवी की जो थिकनेस है, जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो आप ये चीज़ ज़रूर फॉलो करें। और बस सिंपली इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो क्रीम है, मक्खन है और जो पेस्ट है वो चिकन के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं ये दिखने में कितना ज़्यादा अमेजिंग और टेस्टी लग रहा है। ये वाकई में आपको बहुत ही पसंद आएगा। और बस इसके अंदर डाल देंगे हाफ कप पानी। पानी वही है जो पेस्ट लगा हुआ था मैंने उसके अंदर ही डाला है। और फिर से इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बस अब क्या करना है, मिक्स करने के बाद हम पैन को फिर से कवर कर देंगे और इसको आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। तो तकरीबन 10 मिनट के बाद हम कवर हटाएंगे। आप देख सकते हैं जो ग्रेवी के ऊपर तेल है वो आना शुरू हो गया है। तो जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी वो बिल्कुल परफेक्ट है, मुझे पसंद है। थिक और थिन आप अपनी पसंद के हिसाब से रख सकते हैं। और बस इसके अंदर पाँच से छः हम हरी मिर्च डाल देंगे, इससे लुक बहुत ही अच्छा आएगा। वन टीस्पून डाल देंगे केवड़ा जल, इससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और बस जो हमारा mughlai chicken lababdar है बिल्कुल तैयार है सर्व होने के लिए। तो बस अब इसको हम सर्व कर लेंगे। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी डिश या प्लेट में सर्व कर लें। बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है, तो आप इसको अच्छे से सर्व कर लें। तो mughlai chicken lababdar को सर्व करने के बाद इसको हम गार्निश कर लेंगे हरे धनिए से, क्रीम से और मक्खन से। माशाल्लाह बहुत ही लजीज रेसिपी है, फैमिली को तो पसंद आएगी। अगर आप इसको दावत में ट्राई करते हैं तो जो आपके मेहमान हैं वो बहुत ही खुश हो जाएंगे, आपकी जो दावत है उस पर चार चांद लग जाएंगे। तो अगर आपको ये आसान सी और लजीज रेसिपी पसंद आई है, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर जाएँ और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं आपसे हर वीडियो में रिक्वेस्ट करती हूँ। तो मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।